मुझे आज बस एक सवाल पूछना है। आ, आप उम्मीदों के बारे में बात कर चुके हैं और मुझे लगता है कभी-कभार मैं इस समाज को खुद में कुछ ज़्यादा शामिल करने लगती हूँ।
ओह, ये ज़्यादा शामिल करना क्या होता है?
मैं अपने आसपास के लोगों से ज़्यादा अटैच हो जाती हूँ।
नहीं नहीं, ये शामिल करना नहीं, ये तो अलग होना हुआ। इन सभी लोगों में से अगर मैं सिर्फ़ आपसे जुड़ जाऊँ तो ये शामिल करना हुआ या अलग होना?
आ, अलग होना Sadhguru.
हाँ तो चीज़ों को गलत नाम न दें। आप अलग होने को शामिल करना बता रही हैं, दिक्कत हो जाएगी।
मैं ये जानना चाहती हूँ कि मैं दूसरे लोगों से जो उम्मीदें रखती हूँ उनसे छुटकारा कैसे पाऊँ और मेरे बारे में उनकी राय को अपने दिमाग में घुसने से कैसे रोकूं?
दो छेद होते हैं जहाँ से दिमाग में बातें जाती हैं, यानी ये दोनों। आप चाहें तो हम ईशा ईयर प्लग्स बना सकते हैं। मुझे पता नहीं था कि इसकी डिमांड है। हमारा क्राफ्ट विभाग ईशा ईयर प्लग्स बना सकता है। एकदम ऑर्गेनिक, कॉटन वाले, लकड़ी वाले, या फिर मूंगफलियाँ, दो मूंगफलियाँ। हम हाई प्रोटीन ईयर प्लग्स का विज्ञापन कर सकते हैं। आप आप जिसको अटैचमेंट कहती हैं, वो अलग होने का स्वाभाविक नतीजा है। जिस पल आप किन्हीं दो चीज़ों में से एक को चुन लेती हैं तो उसके साथ उलझ जाना स्वाभाविक बात है। हम इस बारे में आज बात कर चुके हैं। हम गंदगी और फल दोनों को स्वीकार करते हैं, पर बात खाने की हो तो हम फल को चुनेंगे। ये चुनाव हम करते हैं। जब किसी शारीरिक काम की बात हो तो हम चुनते हैं। पर सिर्फ़ यहाँ बैठे हुए कुछ चुनने की क्या ज़रूरत है? किसी एक खास काम के लिए चुनाव करने पड़ते हैं, पर बाकी जीवन में हर पल कोई चुनाव करने की ज़रूरत नहीं है। यही शामिल करना है।
Inclusiveness means this.
खुद में शामिल करने का मतलब यह नहीं है कि आप फ़र्क करना भूल गए हैं। आप फ़र्क कर सकते हैं, पर फ़र्क करना सिर्फ़ काम करने के लिए उपयोगी है। यहाँ होने के लिए नहीं, सिर्फ़ यहाँ होने के लिए फ़र्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस जीवित रहते हुए अगर आप फ़र्क करेंगे तो यह काम नहीं करेगा, पर कोई काम करने के लिए फ़र्क करना होगा, वरना आप काम समझदारी से नहीं कर पाएँगे।
इसलिए किसी एक इंसान से
Or overly attached to one.
हद से ज़्यादा अटैच हो जाने से आप स्वाभाविक रूप से कई दूसरे लोगों से घृणा करने लगेंगे। देखिए, किसी व्यक्ति से आपके तथाकथित प्यार को संतुलन में रखने के लिए आपको दूसरे बहुत से लोगों से घृणा करनी पड़ती है। आप उनको सह नहीं पाते। प्लीज़ ध्यान से देखिए, ऐसा ही है। आप जिन लोगों से घृणा करते हैं, शायद आपको उनके करीब आने तक एहसास भी ना हो। आप उनसे घृणा कर रहे थे, पर वो आपके पास नहीं आए। इसलिए आपको एहसास नहीं हुआ, पर वो पास आएँगे तो आपको एहसास होगा, क्योंकि ये संतुलन हमेशा बनता रहता है। अब अगर चार लोगों से आपकी उम्मीदों की बात करें तो ये सिर्फ़ लोगों से नहीं, हर चीज़ से है। इस दुनिया में इंसानों के हर दुख का कारण क्या है? जैसा मैं चाहता था, ज़िंदगी वैसी नहीं चल रही। हम्म? इसके अलावा दुख का और कोई कारण है? जैसी ज़िंदगी मैं चाहता था, ये वैसी नहीं है। इंसानों की ज़िंदगी में दुख का सिर्फ़ यही एक कारण है है ना? मुझे बताइए, अपनी सोच बदलना आसान है या इस दुनिया को? अपनी सोच को बदलना बहुत आसान है है ना? और सबसे बड़ी बात, जब आपके लिए अपने विचारों का इतना महत्व है तो क्या आपने अपनी सोचने की ताकत को अपने हाथों में लिया है? नहीं, आप तो दिमागी दस्त से पीड़ित हैं। अगर आपके ख्यालों में जो भी होता है, वो सच में होने लगे तो आप गए काम से। अच्छा हुआ, ये ख्याल कभी हकीकत नहीं बनते। मेरा आशीर्वाद है, आपके सपने कभी सच ना हो। क्योंकि आप जो सपने देख रहे हैं, अगर वो सब सच हो जाए तो आप खत्म। क्योंकि आपकी उम्मीदें ज़िंदगी की सीमित तस्वीर से पैदा होती हैं। अगर आप ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हैं, भौतिक जीवन में भी कुछ बड़ा पाने के लिए, यहाँ मैं आध्यात्म की बात नहीं कर रहा, सिर्फ़ भौतिक जीवन में भी अगर आप दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा पाना चाहते हैं तो उम्मीद मत रखिए। क्या आप शून्य ध्यान जानते हैं? कोई उम्मीदें नहीं। उम्मीद न होने का मतलब ये नहीं कि दिशा न हो। बस आप हर पल ये हिसाब न लगाते रहें कि मैं जो चाहता था मुझे नहीं मिला, मैंने वो चाहा था नहीं मिला, मैं जो चाहता था वो नहीं हुआ। बात बस इतनी है कि हमें इस दिशा में बढ़ना है। अब आप कितनी दूर जाएँगे, ये आपकी तीव्रता से तय होगा, है ना? अगर आप उम्मीदें बांधेंगे तो हर वक्त अपनी ज़िंदगी की तीव्रता फालतू विचारों में बर्बाद करते रहेंगे और ज़्यादा दूर नहीं जाएँगे।
उम्मीद आप पर हावी इसीलिए हो रही है क्योंकि बचपन से ही तीन साल की उम्र से लोग आपसे पूछने लगते हैं, बताओ बड़े होकर क्या बनोगे? क्या डॉक्टर बनोगे या IT engineer बनोगे?
Some rubbish.
ऐसी बकवास। तीन साल की उम्र से। माँ बाप अपने बच्चों से जो उम्मीदें लगा लेते हैं, वो ज़्यादातर सच्चाई से इतनी दूर और बेवकूफ़ी भरी होती हैं, ये माँ बाप और बच्चों दोनों के लिए बुरी होती हैं, और ज़्यादातर लोग बचपन से ही ये आदत डाल लेते हैं। जीवन में बस इतना कीजिए। देखिए, ये परेशानियाँ इसीलिए हैं क्योंकि हम आने वाले कल में खुशियाँ तलाशते हैं। समझे? आपकी उम्मीदें आपको बुरी तरह जकड़े रहती हैं क्योंकि आप खुशियाँ कल में तलाशते हैं, कभी आज में नहीं। अगर ये ये और ऐसा हो जाए तभी मैं खुश रहूँगा। अब आपको ज़्यादा दुख झेलना पड़ता है क्योंकि ये ये और ऐसा हर दिन आपसे और दूर होता जाता है। अगर ये पास ना आकर दूर चला जाए तो आप और दुखी होते हैं और उम्मीद की ताकत और मज़बूत होते चले जाती है। मान लीजिए अभी आप एकदम आनंद में हैं, पर आप चाहते हैं ऐसा हो जाए। आप इसके पीछे गए, पर कल वो करीब आने की बजाय और दूर हो गया, तो वो कोई खास दुख नहीं देगा। इसका आपको बिल्कुल दुख नहीं होगा क्योंकि आप खुश हैं। यानी बिना खुद में सुधार किए आप दुनिया में चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत समय पहले कृष्णा ने कहा था, योगस्थ कुरु कर्माणि, इसका मतलब है योग में स्थित हो जाओ फिर काम करो। पर अब आपने शुरुआत उथल पुथल से की है और फिर योग करने आए हैं। हम यही ठीक करने की कोशिश में हैं। आप अभी जवान हैं, सिर्फ़ इतना कीजिए, भूल जाइए आपको इस दुनिया से क्या चाहिए। आपको खुद से, लोगों से, दुनिया से जो कुछ भी चाहिए सब भूल जाइए। पहले ये पक्का कीजिए कि आपके अंदर जो भी होता है उसे आप तय करेंगे, कोई और नहीं, सिर्फ़ आप। सिर्फ़ एक चीज कीजिए और आप खुद ही खुश रहना चुनने लगेंगे। जब आप बहुत खुश हैं, फिर भी दस हज़ार चीजें जीवन में नहीं हुई हैं, तो क्या आप खुश मन से उसके पीछे जाएँगे और उन उम्मीदों के सच होने की संभावना ज़्यादा होगी। अगर वैसा नहीं भी हुआ तो किसे फ़र्क पड़ता है, क्योंकि बस यहाँ होने का मेरा अनुभव शानदार है, चाहे जो भी हो। बिना बुनियाद को सुधारे हम भाग रहे हैं। हमने इसे ठीक नहीं किया, पर इसे कहीं ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये परेशानी है। अगर आप अपनी गाड़ी चलाना चाहते हैं तो पहले जाँच लीजिए वो पूरी तरह ठीक है। दो पहिए ढीले हैं, गाड़ी जैक पर है।
Now you try
ऐसे में गाड़ी चलाई तो हादसा हो जाएगा।
to disaster.
आप अभी जवान हैं। आपकी ज़िंदगी में इस वक्त कुछ भी होने की ज़रूरत नहीं है। ये समय खुद को स्थापित करने का है। ये गाड़ी चलाने का समय नहीं है। अगर आपने पहिए ठीक करने से पहले गाड़ी चलाई तो ये बहुत बुरा और खतरनाक होगा। अपने साथ ऐसा मत कीजिए।